किसान अपनी मांगों को लेकर दिल्ली की सीमाओं पर डटे हुए हैं। किसानों की मांग है कि तीन कृषि कानूनों को वापस लिया जाए। वहीं सरकार लगातार इन तीनों कृषि कानूनों को किसानों के हित में बता रही है, लेकिन बात बनती नजर नहीं आ रही है, जिसके बीच एक पत्र लिखा गया। किसने लिखा है पत्र और क्या कुछ है इस पत्र में, दिखाते हैं आपको। किसानों का आंदोलन दिनों दिन तेज हो रहा है। किसानों का साफ कहना है, जब तक तीनों कृषि कानून वापस नहीं होते तब तक आंदोलन भी खत्म होने वाला नहीं है। हालांकि सरकार लगातार किसानों की मनाने की कोशिश कर रही है। सरकार का दावा है कि किसान समझे कि कृषि सुधार कानून किसानों के लिए है, किसानों के हित में है। सरकार किसानों से पांच दौर की वार्ता कर चुकी है और अगली वार्ता के लिए आगे कदम बढ़ा रही है। लेकिन किसानों का साफ तौर पर कहना है, जब तक कि तीनों कानून वापस नहीं तब तक कोई बैठक भी नहीं। और अब इसी बीच किसान संगठनों के नाम फिर एक पत्र भेजकर उससे बातचीत के जरिए किसानों के मामले का समाधान तलाशने की अपील की गई। किसान संगठनों को इससे पहले भेजे गए प्रस्तावों का हवाला दिया गया। साथ ही बातचीत के जरिए समाधान करने की दिशा में सरकार प्रयास कर रही है और ये भरोसा दिलाने की कोशिश की जा रही है कि किसानों के लिए ये तीन कृषि कानून फायदे का सौदा है। दरअसल केंद्रीय कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय के संयुक्त सचिव विवेक अग्रवाल की ओर से किसान संगठनों ने उनतालीस प्रतिनिधियों को पत्र भेजा, जिसमें किसानों को कहा गया कि सरकार किसानों की समस्याओं के समाधान के लिए प्रतिबद्ध है और खुले मन से बातचीत के माध्यम से समाधान को लेकर बेहद गंभीर है। हालांकि इससे पहले कृषि मंत्री भी किसानों को पत्र लिख चुके हैं और पी एम भी किसानों से ट्वीट कर पत्र को पढ़ने और समझने की अपील कर चुके हैं। इतना ही नहीं, किसानों और सरकार में पांच दौर की वार्ता हो चुकी है। हालांकि कृषि सचिव की ओर से पत्र लिखकर एक कोशिश जरूर की गई, लेकिन एक कोशिश रंग लाती नजर नहीं आई। अब ऐसे में बीच का रास्ता क्या निकलता है, ये देखने वाली बात होगी।